So hey guys welcome back to our channel. तो आज की वीडियो होने वाली है comedk ROUND 1 के ऊपर। जैसा कि आपका रिजल्ट आ गया होगा और आपको एक ब्रांच अलॉट हो गई होगी एक अच्छे से कॉलेज में, I hope. तो उसके लिए पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशंस। बट मैं यहाँ पे ये भी कहना चाहता हूँ राउंड टू तक भी जाना, राउंड वन में चाहे कितनी भी अच्छी ब्रांच मिली हो, राउंड टू को भी ट्राई करना, ठीक है। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आपके पास जो जो ऑप्शंस आएंगे, एक्सेप्ट फ्रीज, एक्सेप्ट अपग्रेड या एक्सेप्ट विड्रॉ जो भी है, और सरेंडर टाइम पीरियड क्या है, फीस कैसे पे करनी है, किस वे में फीस को पे करना है और क्या-क्या गलतियां नहीं करनी है। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहले डाउट पे आ जाते हैं जो मुझे लास्ट के दो साल से दिख रहा था कि भाई जैसे ही राउंड वन का रिजल्ट आता है बच्चे थोड़े से घबरा जाते हैं, क्योंकि यहां पे आपका राउंड वन के रिजल्ट में आठ अक्टूबर से लेके ग्यारह से बारह तारीख का टाइम है आपके पास, जिसमें आपको फीस पे करनी है अगर जिनने एक्सेप्ट एंड फ्रीज करी है। तो पहला ऑप्शन एक्सेप्ट एंड फ्रीज का है, जिनको बहुत अच्छी ब्रांच मिल गई भाई, C S C I S C मिल गई है और आपको लगता है भाई इससे आगे काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं करना, तो आप जब एक्सेप्ट एंड फ्रीज करेंगे तो आपको बारह तेरह तारीख तक का टाइम मिलेगा। उसके बाद आपको फीस भरनी है और कॉलेज में जाके रिपोर्ट करना है। भाई रिपोर्टिंग में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बता दूं, एक दिन भी लेट हो गए ना तो वो रिजेक्ट कर देंगे। कई सारे बच्चों की लास्ट ईयर एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गई थी क्योंकि वो एक या दो दिन रिजेक्ट, मतलब एक या दो दिन लेट हो गए और वो रिजेक्ट हो गए। भाई मेरे सामने बच्चे कह रहे हैं कि भैया हमारी वो एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं कर रहा है क्योंकि हम एक दिन लेट हो गए। तो जो एक्सेप्ट एंड फ्रीज करने वाले हैं, प्लीज़ प्लीज़ रिक्वेस्ट है आप सबसे, अपनी फ्लाइट की टिकट अभी के अभी बुक कर लेना। जैसे ही आप ये वीडियो देख रहे हो अपनी फ्लाइट देखना चालू करो और अपने बैंक अकाउंट में फीस तो पहले से ही आपको मैंने बता रखी थी, फीस की अरेंजमेंट करके आपको रखनी है। दूसरा ऑप्शन जो कैंडिडेट को मिलेगा comedk counselling में वो होगा एक्सेप्ट एंड अपग्रेड का, जो आप सब चूज करेंगे। मेजॉरिटी ऑफ द जितने भी स्टूडेंट्स होंगे वो सब ये चूज करने वाले हैं और ये चूज करना भी चाहिए। तो एक्सेप्ट एंड अपग्रेड के बाद आपके पास क्या-क्या होगा, आपको फीस पे करनी पड़ेगी पहले, क्योंकि आप एक्सेप्ट एंड अपग्रेड कर रहे हैं, जिसका मतलब आपको ये सीट चाहिए बट मुझे और भी सीट चाहिए जो मेरे से ऊपर है, आप ये कह रहे हैं वहां पे सीधा ऑप्शन सेलेक्ट करते ही। तो आप जो सीट एक्सेप्ट कर रहे हैं आपको उसका फी पे करना है। अब मैं बता दूं, जैसे आपको फॉर एग्जांपल बीएमएस की आईएससी मिली है तो आप बीएमएस का कॉलेज जाके ढूंढेंगे, वहां पे उनकी फी देखेंगे, उतनी फी जमा करेंगे। तो राउंड वन में जो आपको सीट मिली है आप उसकी फीस पे कर रहे हैं, ठीक है। राउंड टू में जब मिलेगी तो वो अपने आप एडजस्ट कर देंगे comedk वाले। तो सबसे पहले आपको राउंड वन में फीस पे करनी है, ठीक है। इसका बात, इस बात का मतलब बहुत ज़्यादा ध्यान रखना। पीडीएफ नीचे टेलीग्राम ग्रुप में दी हुई है कि कौन से कॉलेज की कितनी फीस है, वो ऑफिशियल चैनल पे भी है, बट इतनी मेहनत कोई करता नहीं है, तो हमने नीचे ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप बना रखा है, जाके ज्वाइन कर सकते हो। और दूसरी चीज़ यार, फीस पे करते समय ये बात का ध्यान रखना कि आपके पास यहाँ पे आरटीजीएस, नेफ्ट, कैश कैश नहीं होगा, डीडी भी नहीं होगा, ये सब अलाउड नहीं है। लास्ट ईयर बहुत बच्चों के डाउट होते भैया हम आरटीजीएस करा दें, नेफ्ट करा दें, भाई ये सब नहीं हो रहा। आपके पास सिर्फ तीन ऑप्शन होंगे, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग। तो अपना डेबिट कार्ड की लिमिट देख लेना, क्योंकि मेरे साथ होने वाला था कि भाई मेरे डेबिट कार्ड की लिमिट नहीं थी तो मैंने नेट बैंकिंग करी थी, या क्रेडिट कार्ड से कर दो किसी के भी। और ये जो फीस होगी वो अराउंड दो लाख के अप्रॉक्स रहेगी, किसी की एक सत्तर है, किसी की दो चालीस है, किसी की दो बीस है, तो हर कॉलेज की वो वेरी कर रही है। उसके लिए पीडीएफ नीचे टेलीग्राम ग्रुप में दी हुई है, ऑफिशियल चैनल जाके ज्वाइन कर सकते हो, वहां पे सारी पीडीएफ मैंने डाल रखी है, ठीक है। बट अपने अकाउंट में दो लाख डाल के रखना, या दो लाख के आसपास आपका अमाउंट होना चाहिए, कम हो ज़्यादा वो बाद में देख लेना, बट दो लाख आपके पेरेंट के अकाउंट में या आपके अकाउंट में होना चाहिए, क्योंकि फीस पे करने का टाइम पीरियड बहुत कम दिया है, आठ अक्टूबर से इलेवन अक्टूबर के बीच में, और जितनी जल्दी हो सके आठ अक्टूबर को ही कर दो या नौ को कर दो, लास्ट मोमेंट का इंतजार मत करो, क्योंकि बैंक अगर एरर दे गया या बैंक की हॉलीडे हो गई या उनकी तरफ से एरर आ गया तो वो रिस्पॉन्सिबल नहीं होंगे आपकी सीट के लिए। इसलिए कह रहा हूँ प्लीज़ प्लीज़ जैसे ही आपको लगे कि हाँ भाई सीट अच्छी है, मुझे आगे बढ़ना है काउंसलिंग में, accept and upgrade, then pay the fees through credit card, debit card या नेट बैंकिंग। उससे यही तीन ऑप्शन है, आरटीजीएस, नेफ्ट, ये सारे ऑप्शंस नहीं है। तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मत लिखना कि यार आरटीजीएस या नेफ्ट क्यों नहीं कर सकते, नहीं दे रखा भाई comedk वालों ने, आपके पास यही तीन ऑप्शन है। अब आपकी फीस पे हो गई, मैं एक्सेप्ट एंड अपग्रेड वालों की बात कर रहा हूँ जिनकी फीस पे हो चुकी है। जैसी आपकी फीस पे हो जाएगी आपको राउंड टू की काउंसलिंग की डेट्स आगे मिलेंगी, जो मैं आपको अपडेट करता रहूँगा इस चैनल पे। उसके बाद बहुत बच्चे पूछते हैं क्या हमें राउंड टू में एडिट करने का ऑप्शन मिलेगा? यस, एडिट करने का ऑप्शन मिलेगा, ऊपर नीचे करने का ऑप्शन मिलेगा, and you can also add the branch. Last year ये फंक्शन था कि भाई आप ब्रांच एक्स्ट्रा या कॉलेज एक्स्ट्रा ऐड कर सकते थे। मेरे टाइम पे फंक्शन नहीं था कि मैं ब्रांच ऐड कर सकता हूँ पर्टिकुलर कॉलेज की। लास्ट ईयर ये इन लोगों ने इंट्रोड्यूस करा था, तो शायद इस ईयर भी वो ये चीज़, ये फंक्शन इंट्रोड्यूस करे अपने काउंसलिंग के दौरान, जितना मेरे को लगता है कि जिसमें आप ब्रांच और नए कॉलेजेस को ऐड कर सकते हैं अपनी प्रेफरेंस ऑर्डर लिस्ट में। और जितना हो सके राउंड टू में अपनी प्रेफरेंस ऑर्डर लिस्ट को बहुत अच्छे से बनाना, क्योंकि राउंड टू के बाद राउंड थ्री में कई बच्चे बोल रहे थे कि भाई एक डाउट है, राउंड थ्री में अगर हमें सीट नहीं लेनी है तो क्या हमें अपना पैसा रिफंड मिलेगा? भाई नहीं मिलेगा, क्योंकि आप राउंड थ्री तक आ गए और राउंड थ्री तक आने का मतलब है राउंड थ्री में जो ब्रांच मिलेगी वो आपको लेनी ही पड़ेगी। तो राउंड टू तक का आपके पास ऑप्शन है सरेंडर करने का, राउंड वन में भी ऑप्शन है सरेंडर करने का, वो है तेरह तारीख तक, ठीक है। फीस भरने की तारीख इलेवन अक्टूबर पे खत्म हो जाएगी, ट्वेल्व अक्टूबर तक रिपोर्टिंग टाइम है। यहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा फोकस कर चुका हूँ कि रिपोर्टिंग टाइम पे कर लेना, बारह अक्टूबर से पहले अगर रिपोर्टिंग कर ली एडमिशन पक्का है, अगर नहीं कर पाए यार और बारह अक्टूबर से लेट हो गए आप रिपोर्टिंग में तो भाई यहाँ पे खेल खत्म हो जाएगा।
क्योंकि एक्सेप्ट नहीं करते हैं यार। कई कई कॉलेजेस मैंने ऐसे देखे हैं कि एक एक दिन के लेट पे बच्चों को एक्सेप्ट नहीं करते हैं। वो कहते हैं नहीं भाई हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे। इवन रमैया में तीन चार बच्चे लास्ट ईयर लौट के चले गए क्योंकि वो दो दिन लेट थे या एक दिन लेट थे। तो प्लीज़ अपनी रिपोर्टिंग का ध्यान रखना। बाकी और जितने भी comedk के अपडेट्स आते रहेंगे हम आपको यहाँ इस चैनल पे अपडेट करते रहेंगे। इसके लिए यार सब्सक्राइब कर दो। और जल्दी तीन से चार दिनों के अंदर हम लाइव सेशन भी करने वाले हैं जिसमें सबके डाउट्स क्लियर होंगे। ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे मेरे को डीएम कर सकते हो। और अगर किसी को मैनेजमेंट के थ्रू एडमिशन चाहिए वो हमारा फॉर्म भर सकता है। B M S, B M S I T है, बहुत सारे कॉलेजेस हैं जहाँ पे हम एडमिशन्स करा रहे हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Bye bye.
I was in the mood, fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool.